mazhar boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड, आज हम आप लोग के लिए blouse का डिजाइन लेकर आए हैं जो कि बेहद ही खूबसूरत होगा फ्रेंड। तो वीडियो को ज़रा सा भी स्किप ना करें वरना आपको समझ में नहीं आएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, हमने पेपर पेस्टिंग को ले लिया है। सबसे पहले हम ये बता दें फ्रेंड कि पेपर पेस्टिंग की लंबाई क्या होनी चाहिए और पेपर पेस्टिंग की चौड़ाई क्या होनी चाहिए। तो हमने जो पेपर पेस्टिंग की चौड़ाई लिया है वो साढ़े चार इंची का डबल नौ इंची है। ये डबल है फ्रेंड, आप देख सकते हो। और हमने जो पेपर पेस्टिंग की लंबाई लिया है वो साढ़े ग्यारह इंची लिया है। तो इस तरह से आप पेपर पेस्टिंग को ले लेंगे और हमने फोल्ड कर दिया है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे फ्रेंड कि सबसे पहले हम ब्रॉडनेस का निशान लगाएंगे। तो हमारा जो यहाँ पे ब्रॉडनेस है फ्रेंड वो छः इंची है। तो हम तीन इंची पे इस तरह से निशान लगाएंगे। आप ब्रॉडनेस अपने अनुसार रख लेंगे। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि निक का डीप रखेंगे। तो हमारा जो यहाँ पे निक का डीप है फ्रेंड वो नौ इंची है। तो हम नौ इंची पे इस तरह से निशान लगाएंगे। अब हमने ऊपर में जितना ब्रॉडनेस का निशान लगाया था तो नीचे में भी हम उतने ही ब्रॉडनेस का निशान लगा लेंगे। अब हम एक दूसरे निशान को स्केल के सहारे मिला देंगे। अब हम निक का शेप देंगे। हम यहाँ पे इंच टेप रखेंगे और इस तरह से हम दो इंची पे निशान लगाएंगे। अब हम एक दूसरे निशान को मिला लेंगे। अब इधर मुझे एक इंची पे निशान लगानी है। एक दूसरे निशान को हम मिला लेंगे। के अंदर वाले निशान पे सबसे पहले हम निक की कटिंग करेंगे। अब हम बाहर वाले निशान पे कटिंग कर लेंगे। हमने निक को बिल्कुल फिनिशिंग के साथ कटिंग कर लिया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि इस निक को एक एक्स्ट्रा फैब्रिक में हम चिपकाएंगे जो कि blouse का कपड़ा नहीं होगा। अब हम क्या करेंगे कि पेपर पेस्टिंग में बिल्कुल सटाकर हम पूरे निक में कटिंग कर लेंगे।
तो हमने बिल्कुल फिनिशिंग के साथ कटिंग कर लिया है पूरे में। अब हम चलते हैं मशीन पे और हम बताते हैं ब्लाउज में निक को कैसे बनाते हैं। तो फ्रेंड हम मशीन पे आ चुके हैं और हमने निक को ले लिया है। तो सबसे पहले हम क्या करें फ्रेंड कि इस निक में मुझे नीचे वाले एरिया में मुझे पाइपिंग लगाना है। तो पाइपिंग बनाने के लिए हमने यहाँ पे ब्लाउज का कपड़ा ले लिया है और ये बिल्कुल उरेब है और हमने जो इसकी चौड़ाई रखा है फ्रेंड वो पक्का एक इंची रखा है। तो इस तरह से एक इंची का आप उरेब पट्टी ले लेंगे। ये ब्लाउज का कपड़ा का है फ्रेंड। अब हम क्या करेंगे कि इस तरह से निक को रखेंगे। इस तरह से रखने के बाद पट्टी के ऊपर इस तरह से आप रखेंगे और इस तरह से रखने के बाद अब मुझे क्या करनी है फ्रेंड, मुझे जितनी भी मोटी पाइपिंग निकालनी है बिल्कुल एक समान सिलाई लगाते हुए हम चले आएंगे। सिलाई को लगाने के बाद अब निक को इस तरह से पलटेंगे और पट्टी को इस तरह से पलटेंगे। सबसे पहले आप पूरे में नाखून लगा लेंगे। नाखून लगाने के बाद इस तरह से आप पलटेंगे और इस तरह से पलटने के बाद अब मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि जड़ में एक सिलाई लगाते हुए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हम पाइपिंग को निकाल लेंगे। हमने बिल्कुल फिनिशिंग के साथ पाइपिंग को निकाल लिया है। अब हम ब्लाउज़ का बैक लेंगे। तो हमने ब्लाउज़ का बैक ले लिया है और सेंटर कट भी लगा लिया है और आयरन से हमने अच्छे तरीके से सेंटर क्रीज बना लिया है। तो इसी तरह से आप भी बना लेंगे। अब हम इस तरह से ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद फ्रेंड ये उल्टा है, मार्का आप देख सकते हो। तो इस तरह से आप उल्टा रखेंगे। अब हम निक को लेंगे, निक को इस तरह से ले लेंगे और बीच में सेंटर कट हमने लगा लिया है। तो ब्लाउज का सेंटर और निक का सेंटर दोनों सेंटर को हम इस तरह से रखेंगे और इस तरह से रखने के बाद सबसे पहले एक हम सेंटर सिलाई लगाएंगे ताकि हमारा निक इधर उधर ना जा सके। अब मुझे क्या करनी है कि पेपर पेस्टिंग में बिल्कुल सटाकर हम पूरे निक में सिलाई लगाएंगे। हम क्या करेंगे कि क्वार्टर इंची का मार्जिन लेते हुए पूरे में हम कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे आप कट लगा लेंगे। कि अब हम निक को पलटेंगे। अब हम इस तरह से निक को पलटेंगे। तो इसी तरह से हम पूरे निक को पलट लेंगे। अब हम क्या करेंगे कि लब पे एक सिलाई लगाते हुए निक को बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हम बैठा लेंगे।
अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि अब हम पूरे निक में पाइपिंग लगाएंगे। तो पाइपिंग लगाने के लिए हमने यहाँ पे ब्लाउज़ का कपड़ा लिया है और बिल्कुल ये उरेब है और इसकी जो चौड़ाई हमने लिया था वो एक इंच लिया था और हमने एक साइड में फोल्ड भी कर दिया है जो कि वाइट धागा से फोल्ड किया है ताकि आपको दिख सके। तो इस तरह से उरेब पट्टी को इस तरह से आप रखेंगे और इस तरह से रखने के बाद अब क्या करेंगे फ्रेंड कि इस तरह से निक को आप उल्टा लेंगे। इस तरह से उल्टा लेने के बाद पट्टी के ऊपर इस तरह से निक को आप रखेंगे। इस तरह से रखने के बाद अब मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि जितनी भी मोटी मुझे पाइपिंग निकालनी है बिल्कुल एक समान सिलाई लगाते हुए पूरे निक में हम पट्टी को लगा देंगे। पट्टी को लगाने के बाद अब क्या करेंगे कि यहाँ पे कोना पे और यहाँ पे कोना पे आप कट लगाएंगे। इस तरह से आप कट लगा लेंगे। बाद अब मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि इस तरह से हम फोल्ड करेंगे और इस तरह से फोल्ड करने के बाद अब मुझे क्या करनी है कि जड़ में एक सिलाई लगाते हुए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हम पाइपिंग को निकाल लेंगे। अब मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि नीचे राउंड में मुझे Triangle लगाना है। तो हमने Triangle को पहले ही बना लिया है। यदि आपको अगर Triangle बनाना नहीं आता है फ्रेंड तो हम वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे और आई बटन में दे देंगे, तो आप वहां से Triangle banana सीख लेंगे। तो Triangle जो हम लगाएंगे फ्रेंड तो इस तरह से लगाएंगे। Triangle को आप इस तरह से रखेंगे, इसके अंदर इस तरह से बिल्कुल आप रखेंगे। और इसके बाद जब मुझे दूसरी Triangle लेना है तो एक चीज़ का आप ध्यान देंगे फ्रेंड कि जब दूसरी Triangle को हम रखेंगे तो ये जो हमारा कोन है बिल्कुल एकदम कोन बनना चाहिए। ये नहीं फ्रेंड कि यहाँ पे फैल हो तो अच्छा नहीं लगेगा, बिल्कुल एकदम इस तरह से कोन बनना चाहिए। तो इसी तरह से Triangle डालते हुए एक कोन से दूसरे कोन तक हम चले आएंगे। Triangle को लगा लिया है। अब हम लेस को लगाएंगे। तो लेस को हमने ले लिया है, बिल्कुल इस तरह से आप रखेंगे। और इस तरह से रखने के बाद फ्रेंड हम क्या करेंगे कि निक तक यहाँ पे इस तरह से आएंगे और यहाँ से हम राउंड इस तरह से लगा देंगे।
तो इसी तरह से हम दूसरी साइड भी लेस को लगा देंगे। दूसरी साइड भी लेस को लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि हर एक Triangle के कोन पे एक एक मोती को हम टाक देंगे। तो मोती टाक कर हम इसकी फिनिशिंग दिखाते हैं। तो फ्रेंड हमने हर एक Triangle पे मोती को टाक दिया है और बीच में हमने एक फैब्रिक बटन भी लगाया है, जिससे गले की खूबसूरती बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है फ्रेंड, आप देख सकते हो। और यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा फ्रेंड तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना फ्रेंड।